उत्तर प्रदेश के जिला पीलीभीत का पूरनपुर इलाका दो अलग अलग घटनाओं में दबंगों की दबंगई से थर्रा गया। कस्बे में एक महिला की पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जबकि दूसरी घटना में एक व्यक्ति के सीने में गोली मार दी। घायल जिंदगी और मौत से जूझ रहा है। ये दोनों घटनाएं ऐसे वक्त में सामने आई हैं जब इंस्पेक्टर नरेश त्यागी ने पूरनपुर कोतवाली का चार्ज संभाला ही था। एक ही दिन में ताबड़तोड़ दो जान हमलों की घटनाएं, उसमें भी एक मौत ने इलाके को दहला कर रख दिया। पहला घटनाक्रम नगर के लाइन पार स्थित मोहल्ला हबीबगंज गौटिया का है। यहां मोहल्ले में दो पक्षों के बीच जमकर लाठी डंडे चले। खून से लथपथ दो घायलों को अस्पताल भेजा गया, जिसमें उपचार के दौरान एक महिला की मौत हो गई। रवि पासवान ने पुलिस को दी अपनी तहरीर में कहा कि मोहल्ले के राजू राठौर और रामकिशन राठौर ने उनके भाई और दादी पर हमला कर दिया। उन्हें बेरहमी के साथ लाठी डंडों से पीटा, जाति सूचक गालियां दी। पुलिस ने शिकायत दर्ज करके जांच शुरू की। इसी बीच गुरुवार को घायल महिला की इलाज के दौरान मौत हो गई। इस घटना ने गौटिया में हड़कंप मचा दिया। अब यहां पुलिस हत्या की धाराओं में मामला तरमीम कर जांच और कार्रवाई करेगी। दूसरी घटना कोतवाली थाना क्षेत्र के टांडा छत्रपति गांव की है। यहां मामूली कहासुनी पर गोलीबाजी हो गई। आरोप है कि मजदूर के विवाद को लेकर यहां तेश में आए संदीप सिंह ने गुरबिंदर सिंह के घर में घुसकर गोली मार दी। गोली गुरबिंदर के सीने में लगी है। घटना से इलाके में हड़कंप मच गया। परिजन घायल गुरबिंदर को लेकर अस्पताल पहुंचे, जहां से उन्हें हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया। बताते हैं कि घटना के बाद परिजनों ने आरोपियों से तमंचा छीन लिया। संदीप और गुरबिंदर दोनों पड़ोसी हैं। यहां खेत पर मजदूर को लेकर दोनों में कहासुनी के बाद संदीप ने गोली मार दी। गुरबिंदर के भाई रंजीत सिंह ने संदीप पर भाई को गोली मारने की तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की। उधर घायल के अस्पताल पहुंचने पर पुलिस ने उनके बयान लिए। इसके साथ ही आरोपी की धरपकड़ के लिए दबिश दी। दोनों घटनाओं को लेकर पूरनपुर कोतवाल नरेश त्यागी ने कहा कि इस मामले में आरोपियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। पुलिस ने शिकायत दर्ज करके जांच शुरू कर दी है और आरोपियों की धरपकड़ के लिए दबिश दी जा रही है। सनद रहे कि पूरनपुर कोतवाली क्षेत्र पिछले कुछ अरसे से लगातार बड़े विवादों को लेकर चर्चा में रहा है। यहां पिछले एक साल में सिपाही को गोली मारने से लेकर रामपुरा के एक युवक चंगेज खान को अधमरा करने तक की घटनाओं पे बड़ा बवंडर मचता रहा है और अब यहां एक दिन में ताबड़तोड़ दो घटनाएं सामने आने से सनसनी फैल गई। बहरहाल पुलिस दोनों घटनाओं को लेकर कार्रवाई में जुटी हुई है।